दक्षिन एश्या का छोटा सा देश है श्रेलंका भारत के पड़ोसी देश श्रेलंका की आबादी करीब दो करोड़ बीस लाग के आसपास है लेकिन ये देश इस वक्त बड़े आर्थिक संकट से जूज रहा है यहां लोगों को एक कप चाय के लिए 100 रुपे चुकाने पड स्तर है विदेशी मुद्रा भंडार खत्म हो चुका है कर्ज के भारी भरकम बोज ने पड़ोसी देश श्रेलंका को दिवालिया कर दिया है श्रेलंका में जारी आर्थिक संकट के बीच राश्पती गोडबाया राजपक्षे के इस्तिफे की मांग को लेकर गुरुवार को उनके आवास के सामने लोग इखठा हो गए भीर जब हिंसक हो गई तो पुलिस को आसुगेस की गोली छोड़ने पड़े साथी पानी की बोचार करके लोगों को पीछे हटाया गया इतना ही नहीं प्रदर्शन कारियों की पुलिस के साथ हिंसक जडब भी हो गई हालात इतन कम से कम 10 लोग घायल हो गय श्रिलंका में विदेशी मुद्रा की कमी के कारण इंधन जैसी ज़रूरी चीजों की कमी हो गई है रसोई गास की भी कमी हो गई है और बिजली कटोती दिन में 13-13 घंटे तक की जा रही है श्रिलंका में जरूरी चीजों के आयात पर assemble के ल बन गया है आर्थिक संकर से जूज रहे श्रिलंका के लिए भारत ने एक बार फिर हाथ आगे बढ़ाया है और हर संबब मदद का वादा किया है लेकिन इस बीच चीन ने श्रिलंका को दगा दे दिया है भारत की मदद के आश्वासन के बाद उम्मीद की जा रही है दोनों प